Hello students, welcome to Shri Shyam Shikshan Sansthan online classes. आज हम Mathematics इस लेक्चर में डिस्कशन करेंगे होमोजीनियस फंक्शन के बारे में, समघात फलन, जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का सेकंड पार्ट है। ठीक है स्टूडेंट्स, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन वाला, पार्शियल डिफरेंशिएशन या आंशिक अवकलन वाला जो हमारा चैप्टर है उसमें तीन तरह के क्वेश्चंस आते हैं स्टूडेंट्स। फर्स्ट में क्या है, पार्शियल डिफरेंशिएशन पर आधारित है प्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस। सेकंड पार्ट में है, तीन पार्ट है स्टूडेंट्स इसके। सेकंड पार्ट में होमोजीनियस फंक्शन है, समघात फलन के बारे में, और थर्ड पार्ट में कंपोजिशन फंक्शन के बारे में। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं होमोजीनियस फंक्शन, जो सेकंड यूनिट का मतलब नेक्स्ट पार्ट है। सेकंड यूनिट हमारी चल रही है, उसका सेकंड पार्ट नेक्स्ट पार्ट है, जो B.Sc फर्स्ट ईयर और B.Sc BEd फर्स्ट ईयर में लगता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हमारा टॉपिक है होमोजीनियस फंक्शन। होमोजीनियस फंक्शन या समघात फलन, समघात फलन, समघात फलन कितने वेरिएबल का होगा स्टूडेंट्स? ये ये दो वेरिएबल का होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि दो पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ रहे हैं, क्योंकि पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ रहे हैं और पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या होता है स्टूडेंट्स, दो वेरिएबल का फंक्शन होता है। हमारा जो फंक्शन है वो z equal to function of f x y, इस रूप का हमारा फंक्शन होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये वाला क्या है, हमारा फलन है। तो समघात फलन की जो डेफिनेशन होगी स्टूडेंट्स वो क्या हो जाएगी कि ऐसा फलन समघात फलन कहलाता है जिसके प्रत्येक पद में घातों का योग समान हो, समान घात हो प्रत्येक पद में। तो समघात फलन की जो डेफिनेशन है वो क्या बन जाएगी स्टूडेंट्स, समघात फलन की परिभाषा, परिभाषा क्या बन जाएगी या डेफिनेशन कि वह फलन समघात फलन कहलाता है, वह फलन समघात फलन कहलाता है, फलन कहलाता है जिसके प्रत्येक पद में, जिसके प्रत्येक पद में x तथा y की घातों का योग, घातों का योग समान हो। घातों का योग क्या हो स्टूडेंट्स, समान हो, वो क्या कहलाता है, समघात फलन कहलाता है। X और y का क्या कहलाता है स्टूडेंट, समघात फलन कहलाता है। समघात फलन का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है student, standard form of homogeneous function, होमोजीनियस फंक्शन समघात फलन का मानक रूप जो होता है स्टूडेंट वो ये वाला होता है, function of f x y equal to a naught, a naught x raise to the power n और वाई की पावर कितनी है इधर जीरो, किसी की पावर नोट उसका मान क्या होता है one, plus a one x raise to the power n minus one y one, x की कम होती जाएगी और वाई की घात बढ़ती जाएगी, plus a two x raise to the power n minus two y square plus so on, last में एक्स की पावर नोट हो जाएगी और वाई की पावर एन, यहाँ पे आ जाएगा a n x raise to the power naught और वाई की पावर एन। ये वाला क्या स्टूडेंट, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है समघात फलन का, तो यहाँ से आ जाएगा a naught x raise to the power n plus a one x raise to the power n minus one y one, यहाँ पे नोट का मान वन, सोन क्या आ जाएगा स्टूडेंट लास्ट में a n y raise to the power n. ये क्या कहलाता है, ये वाला समघात फलन का मानक रूप कहलाता है, जिसके प्रत्येक पद में n तथा y की घातों का योग क्या है, n है। X तथा y की घातों का योग क्या है, समान है, n है। अतः समीकरण नंबर एक, समीकरण एक n घात का, n घात का समघात फलन कहलाता है, n घात का समघात फलन कहलाता है, n घात का समघात फलन कहलाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस इक्वेशन नंबर फर्स्ट को हम इस रूप में लिखेंगे, function of f x y equal to, यहाँ से x raise to the power n पूरे में से कॉमन ले लेंगे, इस इक्वेशन है फंक्शन हमारा मूल यही वाला, तो यहाँ से x raise to the power n बाहर ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा ए नोट, एक्स की पावर एन बाहर आ गया स्टूडेंट, तो यहाँ पे बचा, इसको लिख सकते हैं वाई अपॉन एक्स, एक्स की पावर एन बाहर आ गया तो यहाँ पे बच गया हमारे पास पावर नोट वन ही बचा, ए नोट ही बचा स्टूडेंट्स, प्लस आगे ए वन, एक्स की पावर एन बाहर गया, एक्स इनवर्स बच गया तो मतलब नीचे, तो यहाँ पे आएगा वाई अपॉन एक्स की पावर वन, सो लास्ट में आ जाएगा ए की पावर एन, एक्स की पावर एन बाहर आ गया यहाँ से, वाई की पावर एन बचा और नीचे एक्स की पावर एन बच गया, तो वाई अपॉन एक्स की पावर कितनी होगी स्टूडेंट्स, एन है। समघात फलन ही हमारा, और फॉर्म में कन्वर्ट करें तो एक्स की पावर एन बाहर आ गया और अंदर बच गया, इसको लिख लिया फंक्शन ऑफ, इसको मान लिया function of y upon x के, क्योंकि वाई अपॉन एक्स के रूप का स्टूडेंट ये, तो यहाँ से x raise to the power n function of y upon x, तो यहाँ से function of f x y equal to ये वाला आ गया, या आगे वाला फाई मान लेते हैं, ये वाला फाई मान लिया फंक्शन ऑफ, तो ये क्या कहलाता है स्टूडेंट्स, इस रूप, ये स्टैंडर्ड फॉर्म ही है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, इसको हमने कन्वर्ट किया इस रूप में। तो मानक रूप, समघात फलन का मानक रूप जो हमारे इस चैप्टर में काम में आएगा या इस एक्सरसाइज में काम में आएगा वो ये वाला है। इसको हम बोलेंगे कि ये जो दिया गया समीकरण है वो क्या है, एन घात का, क्योंकि x की पावर n है, n घात का समघात फलन है, यहाँ नीचे x है तो x की पावर n बाहर आया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो n घात के समघात फलन का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, ये वाला इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हो जाएगा। आगे है मोस्ट इंपॉर्टेंट आयलर प्रमेय, समघात फलनों का आयलर प्रमेय, इसी के ऊपर आधारित है सारे क्वेश्चंस। तो आगे वाला जो टॉपिक है स्टूडेंट्स वो है हमारा समघात फलनों का आयलर प्रमेय। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आगे है समघात फलनों का आयलर प्रमेय। समघात फलनों के लिए आयलर प्रमेय क्या हो जाएगा, पहले स्टेटमेंट देखिए स्टूडेंट्स, x और y यदि n घात का समघात फलन है तब उसके लिए, तो आगे वाला है समघात फलनों का आयलर प्रमेय, समघात फलनों का आयलर प्रमेय, आयलर प्रमेय, आयलर थ्योरम है समघात फलनों का। ठीक है स्टूडेंट्स, समघात फलनों के लिए आयलर प्रमेय, आयलर प्रमेय का स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, यदि एफ एक्स वाई, यदि f x y z equal to, यदि फलन, जिसको बोलेंगे स्टेटमेंट है, यदि फलन z equal to function of f x y, x तथा वाई का, एक्स तथा वाई का समघात, समघात फलन है तो, समघात फलन है तो, है तो अर्थात है तो क्या जाएगा, x, x del f upon del x plus y del f upon, यदि फलन z f x y, x तथा वाई का एन घात का समघात फलन है, एफ एक्स वाई एक्स तथा वाई का एन घात का, इधर लिखेंगे एन घात का समघात फलन है, तो उसके लिए x del f upon del x plus y del f upon del y equal to N f, ये वाली इक्वेशन सत्य होगी इसके लिए। ये एन घात फलनों का क्या स्टूडेंट्स, ये ये एन घात फलनों के सम, एन घात का समघात फलन है, उसके लिए आयलर प्रमेय एन का मान तीन है तो तीन घात का समघात फलन है, चार है तो चार घात का समघात फलन है। अब देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चंस हमें किस प्रकार से करने हैं। सबसे पहले तो जो इक्वेशन हमें दी हुई होगी उसको समघात फलन के रूप में हमें लिखना है, समघात फलन में उसको कन्वर्ट करना है। जैसे तीन घात के समघात फलन में हमें कन्वर्ट करना है, चार घात में कन्वर्ट कर लिया, पाँच घात में कन्वर्ट कर लिया।
तो जो स्टैंडर्ड फॉर्म होगा वो मैंने अभी आपको बताया, ये वाला x raise to the power n function of y upon x, ये वाला है हमारे पास। ठीक है students, x raise to the power n function of y upon x, ये वाला है हमारे पास। तो ये एन घात का समघात फलन है, इस फलन के लिए हमारे पास आइलर प्रमेय ही है। तो प्रूवमेंट देखिए स्टूडेंट्स, इसका प्रूफ मानना मानना नहीं, गिवन ही है, क्योंकि given that given that z equal to function of y n degree homogeneous function, z equal to f x y n घात का समघात फलन है, एन घात का समघात फलन है। तो this implies N घात के समघात फलन के लिए इक्वेशन बन जाएगी function of f x y equal to x raise to the power n function of y upon x, equation number first. ये वाला हो गया समघात फलन, सत्यापन करना है इसका। तो क्योंकि आइलर प्रमेय का, क्योंकि आइलर प्रमेय, क्योंकि आइलर प्रमेय क्या है students, x del f upon del x plus y del f upon del y equal to n f, ये वाला है स्टूडेंट्स हमारे पास। तो इसकी एल एच एस ले लेंगे, आर एच एस लेके आएंगे, तो वो क्या हो जाएगा, आइलर प्रमेय का सत्यापन हो जाएगा। कुछ क्वेश्चंस में हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, आइलर प्रमेय का सत्यापन ही करना है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास फंक्शन है उसका एक्स के रिस्पेक्ट पार्शियल डेरिवेटिव है, वाई के रिस्पेक्ट पार्शियल डेरिवेटिव है, आंशिक अवकलन करना है। तो क्योंकि फंक्शन हमारे पास इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये, अतः समीकरण एक का, अतः समीकरण एक का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, आंशिक अवकलन करने पर, आंशिक अवकलन करने पर, ठीक है स्टूडेंट, आंशिक अवकलन करेंगे इसका, तो यहाँ से आ जाएगा x, x नहीं स्टूडेंट्स इसका करना आंशिक अवकलन, तो इसका मतलब है del f upon del x, x के रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो y कांस्टेंट और y के रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो x कांस्टेंट। तो अब x के रिस्पेक्ट कर रहे हैं, ये भी x का फलन है और ये भी x का फलन है, तो u इंटू we से होगा इसका डेरिवेटिव। तो क्या हो जाएगा, पहले का अवकलन एन एक्स की एन माइनस वन, दूसरे को as it is y upon x plus पहले को एज it is रखेंगे x की पावर एन, इसका करेंगे हो जाएगा f dash y upon x, इसका पुनः करेंगे y अपॉन एक्स का y कांस्टेंट है तो यह आ जाएगा वन अपॉन एक्स का minus one upon x square, तो माइनस का y अपॉन एक्स स्क्वायर, ये डेरिवेटिव हो जाएगा स्टूडेंट्स इसका। तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास n x raise to the power n minus one function of y upon x plus x की पावर एन है, दो नीचे नेगेटिव साइन है तो नेगेटिव साइन यहाँ पे आ जाएगा, ये आ गया नेगेटिव साइन y minus का y, x की पावर कितनी आ जाएगी, एन माइनस टू, टू ऊपर जाएगा, f dash y upon x. ठीक है स्टूडेंट्स, ये वाला मान आ गया हमारे पास del f upon del x का। अब क्या करना है स्टूडेंट्स, अब हमें क्या करना है, हमने एक बार समीकरण एक का आंशिक अवकलन किया है x के सापेक्ष, समीकरण नंबर मान लिया इसको दो, पुनः समीकरण एक का y के सापेक्ष, y के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, आंशिक अवकलन करने पर, आंशिक अवकलन करेंगे स्टूडेंट समीकरण एक का x के रिस्पेक्ट, y की रिस्पेक्ट आंशिक अवकलन करना है आपकी बार समीकरण नंबर ये, तो यहाँ से आ जाएगा del f upon del x equal to x की पावर एन कांस्टेंट ओनली इसका होगा हमारे पास, तो आ जाएगा x raise to the power n into f dash y upon x, y upon x का पुनः करेंगे तो इसका क्या आएगा, y अपॉन एक्स का इंटू वन अपॉन एक्स, क्योंकि y की रिस्पेक्ट करें तो y का हो जाएगा हमारे पास वन, और वन अपॉन एक्स क्या है, कांस्टेंट है, तो constant value as it is आ गई यहाँ से, तो ये आ जाएगा x raise to the power n है स्टूडेंट्स, तो x की एन माइनस वन हो जाएगा ये f dash y upon x, del f upon del y का मान है स्टूडेंट्स ये del f upon del y. Equation number आ गया थ्री, समीकरण दो तथा तीन, पहले समीकरण नंबर एक की एल एच एस ले लेंगे, समीकरण नंबर ये इसकी एल एच एस ले लेंगे आइलर थ्योरम की, हमें सिद्ध करनी है आइलर प्रमेय, तो आइलर प्रमेय की क्या ले लेंगे हम, L H S, L H S लेंगे तो यहाँ से आ जाएगा ये वाली एल एच एस ले ली, एन एफ सिद्ध करना है कि फंक्शन आ गया हमारे पास मूल जो भी है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसकी एल एच एस लेंगे हम, एल एच एस ले लेंगे समीकरण नंबर एक की या आइलर प्रमेय की, क्योंकि एल एच एस लेनी है आइलर थ्योरम की, x del f upon del x plus y del f upon del y. ठीक है students, x del f upon del x का मान है ये पूरा, तो यहाँ से एन एक्स की power n minus one f dash या एफ वाई अपॉन एक्स, ये वाला मान आ गया हमारे पास, माइन नेगेटिव साइन है, y x raise to the power n minus two f dash y upon x. ठीक है स्टूडेंट्स, इतना मान आ गया इसका, प्लस का sign y del f upon del y का मान है ये वाला, अंदर है x raise to the power n minus one f dash y upon x आ गया स्टूडेंट्स। ये सोल्व करेंगे इसको तो अंदर मल्टीप्लिकेशन करें तो ये आएगा एन एक्स की पावर N x raise to the power, एक पावर ये रही और एक एन माइनस वन अंदर है, तो एन प्लस ये प्लस वन है, ये माइनस वन है, कट गया, x raise to the power n, तो यहाँ से आ गया n x raise to the power n function of y upon x. ठीक है स्टूडेंट्स, आगे वाला माइनस का साइन वाई एक्स की पावर एन माइनस टू है, पॉजिटिव बार है, तो वाई एक्स की power n minus one f dash y upon x. ठीक है स्टूडेंट्स, प्लस आगे वाला y x raise to the power n minus one f dash y upon x. ठीक है स्टूडेंट्स, ये नेगेटिव है, ये वाला पॉजिटिव है, तो ये इससे कट गया, हमारे पास बच गई ओनली ये वाले टर्म। तो यहाँ से फलन हो जाएगा हमारा, इक्वेशन क्या बन जाएगी स्टूडेंट्स, यहाँ से हमारे पास हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी x del f upon del x plus y del f upon del y equal to कितना स्टूडेंट्स, बाहर बाहर है हमारे पास ये पूरा मान, ये वाला, या n x raise to the power n function of y upon x. और ये इतना क्या स्टूडेंट्स, हमारा मूल स्टैंडर्ड फंक्शन है एन घात का समघात फलन, क्योंकि ये रहा स्टूडेंट्स एन घात का समघात फलन, इसको एफ लिख सकते हैं हम, तो यहाँ से आ जाएगा n function of f x y, या इसको बोलेंगे एन एफ। तो इस तरह से कहीं पे हमें पूछा गया हो कि आइलर प्रमेय का क्या कीजिए स्टूडेंट, सत्या सत्यापन कीजिए, तो क्या करेंगे, आइलर प्रमेय का सबसे पहले हम स्टेटमेंट लिखेंगे x del f upon del x y del f upon del y equal to n f. जितने डिग्री का वो समघात फलन है उसके लिए हम क्या करेंगे, आइलर प्रमेय का सत्यापन करेंगे, एल एच एस उसकी लेंगे और आर एच एस क्या करेंगे, लेके आएंगे। जैसे इसका कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे स्टूडेंट्स इसका एग्जाम्पल एक्सरसाइज क्वेश्चन ले लेते हैं, एग्जाम्पल्स जो है इजी इजी है सारे, क्या करने स्टूडेंट्स आपको करने हैं। इसका क्वेश्चन नंबर टू ले लेते हैं, जैसे हम क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू में इसने दिया है, इसने बोला नहीं है आइलर प्रमेय का सत्यापन करो बोला है, इसने फंक्शन दिया है u equal to log x की पावर फोर वाई की पावर फोर, ये वाला दिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास, इसने हमें दिया है फलन u equal to, दो नंबर में u equal to log x raise to the power four plus x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर नीचे एक्स प्लस वाई, ये वाला दे दिया हमें फंक्शन। आइलर प्रमेय का सत्यापन करना है स्टूडेंट्स इसके लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ से e raise to the power, e की पावर में आ जाएगा e raise to the power u equal to x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर एक्स प्लस वाई, ये वाला फलन बन गया हमारे पास, ये हमारा फंक्शन हो गया हो गया ए की पावर you. इसको कन्वर्ट करना है स्टैंडर्ड फॉर्म में, इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है स्टूडेंट्स इसको कि x की power n function of y upon, ये हमारा मानक रूप है, तो हमें इस फॉर्म में इसको कन्वर्ट करना है।
क्या करेंगे स्टूडेंट्स कन्वर्ट करने के लिए, e raise to the power u, x की पावर फोर ऊपर से बाहर लेंगे, नीचे से एक्स बाहर लेंगे, तो ये बन जाएगा one plus y upon x की पावर फोर, यहाँ से one plus y upon x आ जाएगा स्टूडेंट्स ये वाला मान। तो यहाँ पे बच गया एक्स की क्यूब, ये आ जाएगा one plus y upon x की पावर फोर और one plus y upon x बन गया स्टूडेंट्स ये। ये तो वाई अपॉन एक्स के रूप का फंक्शन हो गया, तो यहाँ से आ गया x cube function of y upon x e की पावर यू, ये वाला फलन, फलन है हमारा, मतलब मूल फंक्शन हमारा ये वाला है तीन घात का समघात फलन, ई की पावर यू है, ये फंक्शन है। इसका मतलब है ये क्या लिख लेंगे, हमें सिद्ध करना है ई की यू इक्वल टू फंक्शन मान लेंगे स्टूडेंट्स। यहाँ से हमें सिद्ध करना है तीन घात के समघात फलन के लिए आयलर प्रमेय, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास सिद्ध करना है स्टूडेंट्स, सत्यापन करना है, तो इसका मतलब तीन घात, क्योंकि दिया गया फलन जो है वो क्या है, तीन घात का समघात फलन है, अतः तीन घात के समघात फलन के लिए आयलर प्रमेय क्या हो जाएगा, x del f upon del x plus y del f upon del y equal to three f, जो फलन है, और फलन क्या ई की पावर यू है, एफ इक्वल टू मान लिया e raise to the power u, तो यहाँ से x del upon del x e raise to the power u plus y del upon del y e raise to the power u equal to three e u, ये सिद्ध करना है स्टूडेंट्स हमें। तो इसकी एल एच एस ले लेंगे, x del upon del x e raise to the power u plus y del upon del y e raise to the power u, इसका मान है हमारे पास e raise to the power u का क्या मान है स्टूडेंट्स, <coughs> इसका मान है ये पूरा, ये वाला मान है इसका, x की पावर फोर प्लस वाई की power four x plus y, ये वाली वैल्यू क्या रखेंगे, e raise to the power u की जगह रखेंगे, फिर दोनों की वैल्यू पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे, x के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे, y के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे, तो क्या हो जाएगा, आयलर प्रमेय का सत्यापन हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो एक्सरसाइज जितने भी इसके एग्जाम्पल्स हैं बहुत ईजी इजी है स्टूडेंट्स आपको करने हैं, और क्वेश्चंस हैं वो भी इजी इजी हैं। बस हमें क्या करना है, जो फंक्शन हमें दिया गया है उसको क्या करना है, इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। फिर जितने घात का समघात फलन आएगा उसके लिए आयलर प्रमेय लिखनी है, और फिर एल एच एस लेके आर एच एस लेके आनी, आर एच एस लेके आनी तो एल एच एस बराबर आर एच एस, तो इसका मतलब है कि आयलर प्रमेय का सत्यापन हो गया। कोई एक आधा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो मैं आपको करवाऊंगी, वरना इजी इजी क्वेश्चन है आपको करने हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, थैंक यू।